यूं तो बॉलेवुड में दोस्ती के मामले में करीना कपूर अमरिता अरोड़ा जैसी कई हीरोईनों की जोडियां हिट हैं लेकिन अनुष्का शर्मा का कहना है कि उनके पास न तो दोस्त बनाने का वक्त है और नहीं दोस्ती निभाने का सोनम कपूर, दीपिका, पदकोन और आलिया भट जैसी कई अभिनेत्रियां बॉलेवुड की लगभग हर पार्टी की रौनक बढ़ाती हैं लेकिन अनुष्का शर्मा पार्टियों में कम ही नजर आती हैं हाल ही में उनसे पूछा गया कि क्या उन्हें पेज टीन पार्टी में शामिल होने का मन नहीं करता तो उन्होंने साफ साफ कहा मुझे नहीं लगता कि बॉलेवुड में मेरी किसी के साथ अच्छी दोस्ती है हाला कि बातचीत मेरी सभी के साथ है लेकिन मैं किसी के भी साथ ज्यादा घुली मिली नहीं हूँ मैं एक ऐसी लड़की हूँ जो अपनी ही दुनिया में मगन रहती है मैं खुद को ज्यादा सोशल नहीं मानती बलेवुड में आकर तो मैं फिर भी थोड़ा बहुत लोगों से बात करने लगी हूँ पहले तो मैं अपने परिवार के लोगों के सिवा किसी और से कोई बात ही नहीं करती थी मैं जानती हूँ कि इंडिस्ट्री से जुड़े कुछ लोग मुझे घमंडी समझते हैं उन्हें लगता है कि मैं खुद को बहुत समार्ड समझती हूँ इसलिए उनके साथ किसी पार्टी आदी में शामिल नहीं होती लेकिन जो लोग मेरे करीब हैं वे मेरे स्वभाव से बहुत अच्छी तरह बाकिफ हैं सच कहूं तो मेरे पास काम इतना होता है कि किसी के साथ दोस्ती करने का वक्त ही नहीं होता फिर जब मेरे पास दोस्त बनाने का टाइम नहीं है तो दोस्ती निभाने का टाइम कहां से होगा मैं बहुत कम लोगों से बात करती हूँ मैं सब के साथ अपनी बातें शेयर नहीं कर सकती गौसिप बरदाश्ट से बाहर अनुषका ने कहा कि उन्हें घर पर बैट कर टीवी देखने का बहुत शौक है इसके अलावा वे नई नई किताबे भी पढ़ती रहती हैं पार्टी में बजने वाले गानों से अनुषका का सिर्दर्ध हो जाता है इससे अच्छा वे धीमी आवाज में अपने घर पर गाना सुनने ना पसंद करती हैं अनुषका को पार्टी और क्लब इसलिए भी पसंद नहीं क्यूंकि वहाँ म्यूजिक की साउंड इतनी तेज होती है कि दो लोग आपस में बाचीत नहीं कर पाते रही बात गौसिप करने की तो वे उनके बस की बात नहीं है अनुषका काम की बात करना पसंद करती हैं वह किसी से बेमतलब की बात नहीं कर सकती इधर की बात उधर करने की उनकी आदत नहीं है यह उनके लिए समय की बरवादी है पिछले तीन सालों से अनुषका अपनी फिल्मों में इतनी व्यस्त थी कि उन्हें कोई दूसरा काम करने की फुर्सत ही नहीं मिली लेकिन अनुश्का को अपने व्यस्त शेड्यूल से कोई शिकायत नहीं है वह अपने काम से प्यार करती हैं और चाहती हैं कि हमेशा अपनी फिल्मों को लेकर ही लाइम लाइट में रहें अनुश्का खुद को पूरी तरह से ग्लैमर की दुनिया में नहीं ढालना चाहती यही वज़य है कि जैसे ही वह अपने काम से फ्री होती हैं वे सीधे घर आ जाती हैं उन्हें अपने परिवार के साथ वक्त बिताने में जो सुकून मिलता है वो कहीं और नहीं मिलता